Cognitive Behavior Therapy में activity scheduling होती है और automatic negative thoughts पे काम किया जाता है तो हमें यह देखना पड़ेगा जो worthlessness का thought है वो environment की वज़े से आया मतलब आसपास का जो महौल है socially आया मतलब कि किसी के behavior या किसी ने कुछ कह दिया या personal factors की वज़े से आया अपनी ही सोच के वज़े से आया तो अब उसमें एक concept आता है mastery और pleasure का जैसे क्या risk है जिसकी वज़े से उनका self confidence कम हो रहा है या क्या protective factors हैं जो उनको फाइदा पहुचा रहे है उनसे automatic thoughts हैं और क्या हमें बदलाव करने चाहिए नमस्कार आज हम बात करेंगे बहुत ही requested topic की वो है CBT in depression CBT का मतलब होता है cognitive behavior therapy cognition मतलब आपकी सोच behavior मतलब रोज मरना में आपका behavior कैसा है आप बिस्तर पर पढ़े रहते हैं या वो काम कर पाते हैं जो की आपको करना चाहिए जो आपको लगता है कि मुझे करना चाहिए जो cognitive जो word है thinking वाला उसमें दो वीडियो मेरे अलड़ी exist करते हैं जो आप देख सकते हैं description में तो आपको better समझ आएगा उसमें से एक वीडियो है cognitive triad of depression R&T Beck G का और दूसरा वीडियो है cognitive distortion वो भी R&T Beck G नहीं दिया था cognitive therapy में दलतार तर जो है वो सोच पर ही काम होता है बट research यह कहती है कि जो behavior है वो जादा strongly impact करता हमारी सोच को बजाए जितना हमारी सोच behavior को impact करती है तो मैं आपको एक simple example दूँ आपने सोचा कि मैं अपना वजन कम करना चाहता हूँ या वजन कम करनी चाहती हूँ तो ऐसा तो बहुत लोग चाहते हैं बट काफी कम लोग हैं जो actually dieting start कर देते हैं तो अगर आप नहीं भी चाहेंगे और आप कम खाना शुरू कर देंगे तो भी आपका वजन जो है वो कम हो जाएगा तो इसका best combination क्या होगा कि आपकी सोच पे भी काम किया जाए और behavior का यहां से भी best ले लिया जाए और वहां से भी दोनों को जब हम combine कर देंगे तो उसको बोलेंगे cognitive behavior therapy अब हम बात चले जाते हैं पीछे दुबारा entity बैक जी को cognition को समझने के लिए क्या होता है इन शॉट अदरवाइस फूल के लिए तो आप वीडियो देखी सकते हैं एक वर्ड होता है hopelessness एक होता है worthlessness एक होता है helplessness hopelessness का मतलब है किसी इंसान से अगर आप बात करेंगे कि आने वाला समय कैसा होगा तो बोलेगा अच्छा ही होगा लेकिन जब depression में इंसान होता है तो उसको लगता है कि आने वाला जो समय है वो भी अच्छा नहीं होगा तो उसकी जो hope है उम्मी में काफी एहमेत रखता है खासकर cognitive behavior therapy में उसके बाद हम बात करते हैं helplessness helplessness जो होती है वह आसपास की दुनिया या लोग मैं जो है किसी से मुझे मदद नहीं मिल पाएगी कोई मेरी मदद नहीं कर पाएगा चाहे वह पैसा हो समय हो समय भी ठीक में चल रहा है लोग भी मदद नहीं कर रहे हैं लास्ट में हम बात करते हैं worthlessness की मुझे self-confidence जो है वह चला गया है कहीं न गहीं और self-esteem या self-respect जो है वह काफी कम हो गई है अब उसमें क्या होगा cognitive behavior therapy में activity scheduling होती है और automatic negative thoughts पर काम किया जाता है जैसे कि इनसान जो है इसमें यह मोटिव नहीं होता कि therapist का जो psychotherapist करेंगे यह psychologist will be the better person जो इस therapy को execute करते हैं इस therapy में क्या होता है दोस्तों कि हम यह नहीं उमीद कर रहे हैं हम उनको motivate करके एकदम top of the world पहुंचा देंगे हम यह कोशिश करेंगे कि जितनी भी उनकी mental abilities हैं जो behavior अभी हमारे पास available है उसको हम कैसे workout कर सकते हैं क्यों इंसान को ऐसा लग रहा है कि वह worthless है तो उसके अपनी वर्थ जो है वह बेटर लगे अगर depression third degree को होगा कि वह सारा दिन बिस्तर में ही पढ़े रहते हैं और उठते ही और commands को execute नहीं कर पाएंगे तब तो CBT नहीं हो पाएगी अगर depression जो है first a second degree का mild or moderate है तो उसमें तो CBT mild में तो number one पे आएगी two में combination भी हो सकता है medicine भी हो सकती है और therapy भी हो सकती है और severe level of depression है जिसमें बहुत ही ज़्यादा suicidal thoughts हैं psychotic symptoms है और psychotic depression पर भी आप हमारा वीडियो देख सकते हैं link description में डालेंगे तो उस case में जो है आज उनका month end था तो वह बॉस की meeting था तो इसलिए खाना उन्होंने फटा-फट खुदी पैक किया और वह भाग गए और बल्कि उन्होंने सुपे बच्चों को भी खाना किला है क्योंकि जो वाइफ है आज कल उसका mood उदास रहता है मन नहीं करता काम करने को हर काम के लिए अपने आपको push करना पड़ता है तो हमें यह देखना पड़ेगा जो worthlessness का thought है वह environment की वजह से आया मतलब आसपास का जो महौल है socially आया मतलब कि किसी की behavior या किसी ने कुछ कह दिया या personal factors की वजह से आया अपनी ही सोच के वजह से आया फिर इसमें हमें देखना पड़ेगा क कि क्या risk है क्या protective factors है कि इसका मतलब क्या हुआ कि जो worthlessness का thought आया है उससे हम बात करेंगे कि आप अच्छा बताइए कि क्यों आपको लगा कि आप worthless ने है पहले तो मेरा मंद ठीक रहता था ता मैं घर का सारा काम करती थी तो husband ने मुझे पूछा तक नहीं इसका मतलब अब मै किसी लायक नहीं रही हूं मैं बच्चों को भी नहीं संभाल पाती हूं जबकि जो husband है वो तो अगर उनसे वह बात करती है उनको clarify करती है उनसे पूछती कि आज आपने ऐसा क्यों किया तो husband का perspective तो यह होगा कि डॉक्सा मैं समझ रहा हूं कि इसका मन आज कल थोड़ा होता है कि पूरे दिन में हमें लगबग साट जार थोट्स आते हैं और यूजली यह देखा गया रिसर्च के हिसाब से चे मिसे पांच तो नेगिटिव होते हैं नेगिटिव थोट्स आना को बूरी बात नहीं है उसमें यह होता है कि वह survival point of view से important होते हैं कि आपका दिमाग स्कैन करता है कि कौन सी थौट गलत है पर डिप्रेशन में उस थौट को कहीं जादा बल मिल जाता आप उसे एग्नोर नहीं कर पाते और उस थौट के हिसाब से ही अपनी जज्जमेंट बनाने लगते हैं और एविडेंस ढूड़ने लगते हैं और जरूरी नहीं है कि वह ज बचचों की मदद करती है माँ उंकी होमवक्ट में जो की होमबेंकर 30 वह जब उनकी मदद करती है उनके खाना बनाती तो उसे बहुत अच्छा लगते और भी कि खेलते हैं उनकी आवाज आती है तो संब्रादा खुश होता है वाज कि चल उसी चिडट चिडट हाट हो रही कि जो हम targets बनाएंगे targets कैसे बनाएंगे उनकी activities हमें जान नी पढ़ेंगे कि फिछले दो हफते में या पिछले दस दिन में उनने hour to hour basis पर क्या किया किया जैसे पहली बार जिन पर उनकी mastery है जैसे बच्चों को समालना इस case में हम इसी example पर टिकते हैं समझने के लिए तो उसको वो कुछ काम करें जब वो ऐसा काम कर पाएंगी तो उतना worthless नहीं लगेगा उनको लगेगा कि हां मेरी भी importance है इसके लिए हम history में भी जा सकते हैं उनके current scenario को भी दे सकते हैं और जो उनके automatic thoughts है जिनको cognitive distortion भी बोलते हैं भारी भरकम psychology की भाश्या में cognition मतलब सोचना और क्या करते हैं distortion मतलब गलत ढंक सोचने का तो उसमें बहुत सारे concepts है overgeneralization dichotomous thinking उसके लिए आप video ही देख लें तो वह better रहेगा तो basically CBT में क्या होता है कि activity मतलब behavior को change किया जाता है आपके thoughts पे काम किया जाता है अब इस combination में एक professional काम करता है जो कि psychologist जो है वो far better होता है compared to psychiatrist because हमें को professional training नहीं होती है psychotherapy करने की अगर कुछी ने कर रखी है psychotherapy की training एक psychiatrist ने तो definitely वह counseling देने के लिए बहुत अच्छा है बट मैंने नहीं की हुए है इसके लिए प्रफेशनल की जुरत पड़ेगी तो जहां तक medicine की बात आती है उसमें तो सभी psychiatrist आपकी मदद कर सकते हैं जो जिन्होंने psychotherapy भी करते हैं या उन्होंने सीखी हुई है वो psychotherapy में भी मदद कर सकते हैं लेकिन जायतर जो professionally qualified लोग होते हैं psychotherapy या CBT करने के लिए वो psychologist होते हैं ना कि psychiatrist until unless किसी ने professional कोई course किया हो और वो passionate हो उस चीज़ को लेकर तो दोस्तों इस वीडियो में हमने समझा example के महाध्यम से कि कैसे behavior या उनकी activity में change किया जा सकता है कैसे उनके negative thoughts को dissect करके ढूंडा जा सकता है कि उसमें environmental factors है या social factors है या personal factors है क्या risk है जिसकी वाज़े से self confidence कम हो रहा है या protective factors हैं जो उनको फाइदा पहुचा रहे हैं कौन से automatic thoughts हैं और क्या हमें बदलाव करने चाहिए और यह over a period of time होगा इसमें कुछ महीने लग सकते हैं हाफते में तीन sessions की भी जुरत पर सकती है दो sessions की भी जुरत पर सकती है और माइल्ड से moderate depression है first degree या second degree आप कह लीजिए तो उसमें जो है psychotherapy का काफी बड़ा रोल है first degree में तो हो सकता है medicine की जुरत दिना पड़े साइको थरीपी से इंप्रूमेंट आजाए पर अगर कोई के माध्यम से मेरी कोशिश थी कि आप cbt को समझ पहें तो आज के लिए दोस्तों इतना ही दन्यवाद कर दो